अच्छा अब मैं अपनी kimono dress की length को determine करूगी उसके लिए मुझे यह करना पड़ेगा कि सबसे पहले तो अपने bus point को ना मैं लिकल पे रखें back के और उसको जो है आप यह करके देखें उसको pin करें फिर बिल करें तो हो सकते आपको hip line थोड़ी सी deviate करें थोड़ी सी उपर चली एक right angle mark करने के, step square से, ठीक है मैंने अभी mark किया, बिलकुल सीदी line मैंने mark कर लूँ, उसके बाद मैं अपने Japanese से इस line को extend करते हैं फ्रांट कर ले जाओंगी उसको पहले, इसको पहले, इचे एंसे फ्लाइट कर लें, और इसके दाए ऐसको अब देखें, आप यहां से नहीं मरियर गुरूगी कितना है, यहां 19 भी हो सकता है, यहां 20 भी, आप यह देखें, आप यहां 19.7 तो 8 आ रहा है, विच इस फाइन, क्यूंकि हमने बैग का रेप्रेंस लेना है, आप इसके नीचे 4 cm की अलावंस मार करने, अब मैं पूरा फोर पे नहीं काट किया, तोड़ा नीचे लुक है, तोड़ा नीचे लुक है, अब मैं शीटा कुछ मेरे से बाइ मिस्टेक फिनिंग उल्टी होगी थी, आप उसको सीटा करने लगी हूँ, और इसे मैं दुबारा मैनिकन के ले जाओंगी, इसको फ्लाइब करें, क्योंकि हम बाइक की सीम को रखते हैं, अक्साम की सीम पे, तो इसको प्लेस करें लबारा से, बीक काओंगी, इसको प्लेक करें, तो इसको प्लेक करें, क्या है और लिए जैमे नौट में भी जुट आसमागा नहीं कि याधिवल करगा प्रण है झाल झाल इसको माप करने के बाद आप में अपने हम को भी फोल्ड कर लेती हूं झाल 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 मैंने अपने सारी पीनिक कर दिया है अब मैं इसे दुबारा मैनिकल कर ले जाओंगे अब इसको भी मैनिकल कर ले जाओंगे अब मैं इसको दुबारा मैनिकल पर ले जाओंगे फिर हम इसकी योग को और के मोमने स्वीफ को ब्योड करेंगे कर दो सुबांगे झाल झाल